Students, welcome to S H TUTORIALS. आप देख रहे हैं एस एच TUTORIALS। आज हम लोग bridge rectifier को स्टडी करेंगे और उसकी वर्किंग को समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं bridge rectifier. तो आप जैसा कि इसमें देख पा रहे हैं कि चार डायोड हैं और चार डायोड जो हैं वो इलेक्ट्रिकल ब्रिज के फॉर्म में कनेक्ट है। एक D1 डायोड है, एक D2, D3, D4, चार डायोड इलेक्ट्रिकल ब्रिज के फॉर्म में कनेक्ट हैं और दो टर्मिनल के बीच में लोड रेजिस्टेंस RL है। एक ट्रांसफार्मर है जिसमें प्राइमरी में आपने सिंगल फेज AC सप्लाई कनेक्ट करी है, सेकेंडरी में ये ब्रिज आपने कनेक्ट करा है। इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि इसमें सेंटर टैप ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल नहीं किया गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो एसी वोल्टेज हम अप्लाई कर रहे हैं वो सीधा डायरेक्टली अप्लाइड हो रहा है किसमें, ब्रिज रेक्टि-, bridge rectifier में। नो डाउट ये आप जो देख रहे हैं ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है और ये पूरी तरह से बेसिकली आप ये कह लीजिए कि ये फुल वेव rectifier की तरह काम करता है, लेकिन फुल वेव में दो डायोड यूज़ करते हैं और bridge rectifier में चार डायोड का इस्तेमाल किया जाता है जिनको ब्रिज के फॉर्म में कनेक्ट करते हैं और दो टर्मिनल के बीच में एक लोड रेजिस्टेंस आरएल को हम कनेक्ट करते हैं। तो आइए अब इसको, इसकी वर्किंग समझें, कैसे ये वर्क करता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो डायोड है इसमें दो डायोड फॉरवर्ड बायस है। तो ये कैसे हो पा रहा है कि देखिए आपने ये जो एसी सप्लाई है ये एसी सप्लाई इनपुट पे अप्लाई करी है, तो पॉजिटिव हाफ साइकिल जो ये है यहाँ पे हमने आपको इसीलिए ये दिखाया है कि ये पॉजिटिव हाफ साइकिल, तो पॉजिटिव हाफ साइकिल जब अप्लाई आएगी यहाँ पे तो क्या होगा कि ए पॉइंट जो है ये ए पॉइंट ये प्लस का हो जाएगा और ये बी पॉइंट जो है वो माइनस का, बी ए टर्मिनल पॉजिटिव हो जाएगा और बी टर्मिनल निगेटिव हो जाएगा। तो अब देखिए ये ए टर्मिनल पे कौन सा डायोड कनेक्ट है, ए टर्मिनल पे डी वन डायोड कनेक्ट है, यानी इसकी पोलैरिटी हो गई पॉजिटिव। और यहाँ पे जो डायोड था वो हो गया रिवर्स बायस। तो जब डायोड रिवर्स बायस होता है तो हम ये एज्यूम करते हैं कि ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है, यानी इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि डी फोर जो है वो रिवर्स बायस है।
तो जब ए टर्मिनल पॉजिटिव है तो डी वन फॉरवर्ड बायस हो गया, ठीक, और बी जो है वो निगेटिव टर्मिनल है, तो ये वाला डायोड का टर्मिनल निगेटिव हो गया और ये पॉजिटिव हो गया, तो ये भी फॉरवर्ड बायस हो गया। डी टू जो है ये भी फॉरवर्ड बायस हो गया, लेकिन डी थ्री जो है वो रिवर्स बायस हो गया। तो अब करंट की डायरेक्शन क्या होगी? करंट की डायरेक्शन देखिए रेड कलर से हमने दिखाया है। करंट की डायरेक्शन क्या होगी? ऐसे होगी और उसके बाद फिर ऐसे जाएगी इधर से डी वन से, फिर लोड रेजिस्टेंस से होते हुए डी टू से जाएगी और डी टू से फिर ये ऐसे वापस आ जाएगी, ठीक है ना। क्योंकि डी पॉजिटिव, इसका मतलब ये हुआ कि पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए डी वन और डी टू जो है ये कंडक्ट करेंगे, क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस हैं, क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस हैं, ठीक है ना। बहुत सिंपल है, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। और डी थ्री डी फोर जो है, डी थ्री और डी फोर जो है ये क्या है? ये रिवर्स बायस है। और रिवर्स बायस में हमें पता है कि डायोड कंडक्ट नहीं करता है, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। तो लोड के थ्रू जो करंट फ्लो कर रहा है वो from right hand side to left hand side flow कर रहा है। कब फ्लो कर रहा है? जब पॉजिटिव हाफ साइकिल अप्लाई हो रही है, डी वन और डी टू फॉरवर्ड बायस हैं और ये D one D two conduct करेंगे, डी थ्री डी फोर जो है वो रिवर्स बायस हैं, ये कंडक्शन इसमें नहीं होगा। तो लोड के थ्रू करंट फ्लो हो रहा है from right to left hand. ये तो बात हो गई पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए। अब ये जो निगेटिव हाफ साइकिल है, जब ये आएगा तब क्या होगा देखते हैं। जब निगेटिव हाफ साइकिल आया तो ये देखिए ये निगेटिव हाफ साइकिल बनाया है। तो अब इसमें क्या होगा कि ए टर्मिनल जो है वो निगेटिव हो जाएगा और बी टर्मिनल जो है वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो जब ए टर्मिनल निगेटिव हुआ तो ये वाला पॉइंट तो हो गया निगेटिव, ये वाला पॉइंट हो गया पॉजिटिव। यहाँ पे डी वन जो है और डी टू जो है ये दोनों रिवर्स बायस हो जाएंगे, किसमें? निगेटिव हाफ साइकिल में। D one D two reverse bias हो गए, ठीक है ना। तो इसके थ्रू कंडक्शन नहीं होगा।
अब ये बी टर्मिनल पॉजिटिव है, इसका मतलब डी थ्री का ये टर्मिनल पॉजिटिव है और ये निगेटिव है। तो डी थ्री और डी फोर क्या होंगे? ये होंगे फॉरवर्ड बायस, ये हो गए आपके फॉरवर्ड बायस, यानी अब जो कंडक्शन होगा वो डी थ्री और डी फोर के थ्रू होगा। तो आप देखिए ये इसमें येलो कलर से हमने ऑलरेडी दिखाया है डायरेक्शन ऑफ द करंट। ये करंट ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, फिर डी थ्री से जाएगा, डी थ्री से पास होके फिर आर एल के थ्रू जाएगा, आर एल से पास होके फिर ये डी फोर के थ्रू जाएगा, डी फोर से फिर ये वापस ए टर्मिनल पे आ जाएगा। तो आपने ये ऑब्जर्व किया कि लो पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए भी करंट की डायरेक्शन वही है जो निगेटिव हाफ साइकिल के है, ठीक है ना। देखिए पॉजिटिव हाफ साइकिल में भी राइट हैंड यानी इस टर्मिनल से इस टर्मिनल के थ्रू फ्लो कर रहा था करंट, और निगेटिव हाफ साइकिल के लिए भी direction of the current through load resistance is same, load resistance के थ्रू डायरेक्शन करंट की सेम है। बस हमको ध्यान रखना है पॉजिटिव हाफ साइकिल में D one D two forward bias होंगे और D three D four reverse bias होंगे। निगेटिव हाफ साइकिल के लिए क्या हो रहा है बच्चों, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं कि D one D two reverse bias हो गए और D three D four forward bias हो गए, लेकिन लोड के थ्रू जो करंट फ्लो हो रहा है उसकी डायरेक्शन सेम हो गई। क्लियर? बहुत सिंपल वर्किंग है। अब आइए ये सारी बातें जो हमने पॉइंट्स में लिखी हैं, ये जो आपको एक्सप्लेन किया है, ये वही पॉइंट्स वाइज हमने लिख दिया है। इस आप वीडियो को पॉज करिए और ये पॉइंट्स को नोट कर लीजिए। ये वर्किंग यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी है जो अभी आपको समझाई हमने। आप वीडियो को पॉज करके ये नोट कर सकते हैं। अब देखिए इसकी वेव फॉर्म। तो पहली वेव फॉर्म क्या है बच्चों, जो आपने सेकेंडरी वोल्टेज में इनपुट मिला आपको, ठीक है ना। तो इसमें क्या था, पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए, ये पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए कौन-कौन से डायोड जो हैं कंडक्ट कर रहे थे, डी वन और डी टू। लेकिन नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए D three D four conduct नहीं कर रहे थे। ये थोड़ा गलत हो गया, ये कंडक्ट नहीं कर रहे थे।
तो आउटपुट क्या आया? जब कंडक्शन नहीं होगा तो कोई हमको आउटपुट नहीं मिला, लेकिन D one D two on condition में थे तो हमको ये मिल गया। तो ये देखिए जो सेकेंड वेव फॉर्म है, ये करंट जो फ्लो हो रहा है डायोड डी वन डी टू के फॉर्म में वो ये है। तो इसमें पॉजिटिव हाफ साइकिल में तो हमको ये आउटपुट मिल रहा है, लेकिन नेगेटिव हाफ साइकिल में आउटपुट नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि डायोड जो है वो डी थ्री डी फोर वो रिवर्स बायस है। अब निगेटिव हाफ साइकिल में क्या हो रहा है? निगेटिव हाफ साइकिल में डी थ्री डी फोर के बीच में करंट फ्लो हो रहा है, हमको करंट मिल रहा है, ठीक है, लेकिन डी वन डी टू जो है वो रिवर्स बायस हैं तो आउटपुट नहीं मिल रहा है। लेकिन जब लोड के थ्रू करंट की डायरेक्शन सेम है तो ये पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए मिल गया, ये नेगेटिव हाफ साइकिल के मिल गया, ये पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए मिल गया, ये नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए मिल गया। तो जाहिर सी बात है जब लोड करंट ये मिल रहा है हमें तो लोड के अक्रॉस वोल्टेज की वेवफॉर्म भी इसी तरह की होगी जैसा कि ये यहाँ पे आपको दिखाया है। ब्लू कलर से जो आप देख पा रहे हैं ये मैक्सिमम वैल्यू है करंट की, और ये वाली जो वैल्यू है ये एवरेज वैल्यू है जिसको आप डीसी भी कहते हैं। ठीक, तो अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि पीक इनवर्स वोल्टेज जो है, अब ये दोनों वोल्ट डायोड तो रिवर्स बायस है, ये दोनों रिवर्स बायस हैं तो इनके अक्रॉस वोल्टेज मिलेगा हमें। तो मान लीजिए कि इन, इसके अक्रॉस वोल्टेज हमको मिल गया ये पूरा ई एस एम एक डायोड के, दूसरे डायोड के अक्रॉस ई एस एम, तो टोटल कितना हो गया बच्चों, ट्वाइस ऑफ ई एस एम। ठीक, लेकिन ये दोनों डायोड आपस में इस वोल्टेज को शेयर करेंगे, इस वोल्टेज को शेयर करेंगे, तो पीक इनवर्स वोल्टेज हमारा क्या हो जाएगा, peak inverse voltage two E S M यानी सेकेंडरी का मैक्सिमम वोल्टेज अपॉन टू, दोनों डायोड आपस में शेयर करेंगे तो टू और टू कैंसिल, तो पीक इनवर्स वोल्टेज क्या आया बच्चों, पीक इनवर्स वोल्टेज आया ई एस एम। बाकी डेरिवेशंस का एक्सप्रेशन वैसे ही है जैसे कि फुल वेव रेक्टिफायर में। तो ये तो थी इसकी वर्किंग। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और अपनी राय भी दे सकते हैं, अपने सजेशंस भी दे सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, आपके लाइक और शेयर से हमें इनकरेजमेंट मिलता है। वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। अपने फ्रेंड्स को बताइए इस वीडियोस के बारे में, इस चैनल के बारे में, और थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहिए। आपको जो डाउट है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। आप सब लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिए। Take care of yourself. Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट किसी टॉपिक पे डिस्कशन करने के लिए। Till then good bye.